आज हम HP probook ये लैपटॉप है और ये लैपटॉप में देख सकते हैं ये क्या प्रॉब्लम आ रहा है। इसको Boot Device Not Found का आ रहा है। तो ये प्रॉब्लम कैसे ठीक होगा आज हम इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो सबसे पहले जो पहले इसको हम लैपटॉप को बंद करते हैं, इसको डायरेक्ट इसको शट डाउन करते हैं। शट डाउन करने के बाद ये पावर से डायरेक्ट बंद कर दिए। अब इसको फिर से चालू करते हैं और देखते हैं कि क्या प्रॉब्लम आता है। वही जो लिखा हुआ था वही है कुछ और। तो यहाँ पे आप देखिए, देख सकते हैं लैपटॉप ऑन हो चुका है। ये एचपी का लैपटॉप है। आप देखिए बिना कोई की प्रेस किए हुए ऐसा आ रहा है। तो अब यहाँ पे क्या करना है, इस वीडियो में बने रहें और वीडियो को बिल्कुल ध्यान से देखना है, बिना स्किप किए हुए देखिएगा तभी समझ में आएगा, अन्यथा समझ में नहीं आएगा। तो चलिए स्टेप बाय स्टेप इस प्रॉब्लम को कैसे हटाना है हम इस वीडियो में आपको दिखा रहे हैं। यहाँ, यहाँ पे देखिए एरो की से वहाँ पे सेटअप में गए, यहाँ पे यस पे अब ये बंद हो चुका है। फिर से देखिए जो प्रॉब्लम जो स्टार्टिंग में था सेम वही प्रॉब्लम आ रहा है। तो इसमें दिक्कत क्या है वो हम बताएंगे। अगर इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो नीचे में नीचे में सब्सक्राइब का बटन आ रहा है, उस पर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए कर दीजिए ताकि आने वाले वीडियो सबसे पहले आप सब तक पहुंचे। तो यहाँ पे अब इस प्रॉब्लम को हम सॉल्व करते हैं। अल्ट कंट्रोल, ये देखिए अल्ट कंट्रोल डिलीट प्रेस करना है और यहाँ पे इसका जो है बायोस की एफ टेन है। बायोस में जाने के लिए इस इसे एफ टेन प्रेस करना है। ये देखिए फिर से ये आ रहा है, तो यहाँ पे नो, फिर यस। ये देखिए पा, पास करके दिखा रहा है थोड़ा सा। तो ये देखिए यहाँ पे बायोस में आ गए। एफ टेन जो मैंने प्रेस किया था तो उससे ये बायोस ओपन हो चुका है। अब बायोस में जाना है और बिल्कुल यहाँ पे ध्यान से देखना है। बायोस में जाने के बाद यहाँ एडवांस में जाना है। ये देखिए यहाँ जाना है और यहाँ जाने के बाद एक एक सेटिंग को पूरा ध्यान से देखना है। ये देखिए थोड़ा मैं ध्यान से दिखा रहा हूँ। यहाँ पे जो है डिजेबल, ये देखिए जूम करके थोड़ा दिखाते हैं। लेगेसी सपोर्ट डिजेबल जो है, disable and secure boot disable, ये दोनों डिजेबल डिजेबल है। यहाँ पे क्या होना चाहिए, ये इनेबल एंड डिजेबल होना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए अब ये इसको मैंने यहाँ पे सिलेक्ट कर दिया है इनेबल एंड डिजेबल को। तो अभी ये अब सेव कर देना है, यहाँ पे यस करना है। ये यस हो गया है। फिर से एक बार सेव कर देते हैं और सेव करने के बाद इसको फिर से इसको बाहर स्कैप बटन प्रेस करके इसको बाहर जाएंगे, बायोस से बाहर जाना है। ये देखिए यहाँ पे एग्जिट हो गया। अब एग्जिट होने के बाद ये अब खुद ही ये ऑन होगा लैपटॉप, और ये खुद पे ऑन होगा और, और ऑन होने के बाद ये विंडोज़ स्टार्ट भी हो जाएगा। ये देखिए ऑन हो चुका है। अब ये देखिए विंडोज़ का लोगो आ, आ जाएगा। अब बहुत लोग सोचते हैं कि ऐसा प्रॉब्लम आने से, बहुत लोग सोचते हैं कि ऐसा प्रॉब्लम आने से ये problem solve hard disk change करना पड़ेगा। ऐसा कुछ नहीं है, सिर्फ बायोस सेटिंग से आप इसे अपने घर बैठे खुद ही ठीक कर सकते हैं। तो ये देखिए ये खुद स्टार्ट हो गया है विंडोज़। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को शेयर कीजिए। ये देखिए।